Hello friends, SG knitting and crafts पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स जी मैंने एक Ankle Length Socks तैयार की है दो कलर में, बहुत ही प्यारी सॉक्स बनी है। इसमें ऊपर में जी जो border दिया है इसका, ये कटाव वाला border बनाया, इससे लुक इसकी बहुत ही बढ़िया बन के आई है। इसमें मैंने डोरी भी बनाई है, आप बनाना चाहते हो बना सकते हो, नहीं तो आगे मैंने video में बताया है कि जहां आप क्या कर सकते हो। तो इसमें एड़ी बनाई है, प्लस इसमें मैंने आगे थंब भी बनाया है। और जिनको एड़ी वाली सॉक्स और थंब वाली पसंद है वो ऐसी सॉक्स आप बना सकते हो। ये छः नंबर और सात नंबर के पैर के लिए है। ये सॉक्स की वूल से मैंने इसको तैयार किया है। इसको बनाना बहुत ही इजी है, सिंपल ही बनाया है, लेकिन इसकी लुक बन के बहुत ही फ्रेंड्स बढ़िया आई है इसकी, आप देख लीजिए बहुत ही बढ़िया बनी है। ऐसे ही और नए नए video देखने के लिए फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को शेयर कीजिए और आपको ये सॉक्स कैसी लगी बनाइए, फिर आप मेरे साथ आप कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए कि आपको सॉक्स ये कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स इस सॉक्स को आगे हम देखते हैं कैसे बनाना है। सॉक्स को बनाने के लिए सबसे पहले आपने दो कलर की वूल ले लेनी है। ये नेवी ब्लू कलर है, ये पिंक कलर है, ये oswal की लच्छी वाली वूल है, ये सॉक्स बनाने की ही वूल है। तो 10 जी इसको आप 10 नंबर की सिलाई पर बना सकते हो और 9 नंबर की सिलाई पर भी बना सकते हो। तो इसको मैं अपनी वूल के अकॉर्डिंग, इसकी थोड़ी ये वूल की ये थिक है थोड़ी, तो इसको मैं 9 नंबर से बना रही हूँ, आप 10 नंबर में बना सकते हो। आगे आपको बता दूंगी। तो फंदे आपने ये 50 फंदे डाले, 50 ही डालने हैं। आगे जब बनाती जाऊंगी तो आपको मैं बता दूंगी कि आगे और आप कैसे 10 नंबर की सिलाई पर और कैसे बना सकते हो। तो फंदे आपने 50 ही लेने हैं, 10 पर बनाओ चाहे आप 9 नंबर की सिलाई पर बनाओ। आपने सिंगल धागे से पहले फंदे डाल लेने हैं, सिंपल फंदे डाल लेने हैं। तो उसके बाद मैंने ये 5 सिलाई सीधी उल्टी बना ली है। उल्टी साइड के मैंने फंदे डाल के 5 सिलाई सीधी उल्टी बना ली, सीधी साइड सीधा, उल्टी साइड उल्टा। उसके बाद अभी देख लीजिए आप कैसे बनाना है। जी जो मैंने सॉक्स के ऊपर कटाव वाला border बनाया है, ये पहला फंदा ऐसे निकालेंगे, एक फंदा पहले बुन लेंगे ऐसे, इसको बुन लिया। उसके बाद धागा आगे करेंगे, 2 का 1 बनाएंगे ऐसे। उसके बाद फिर यही रिपीट करना है, धागा आगे करना है, 2 का 1 बनाएंगे सीधा बुनते हुए ऐसे, धागा आगे करना है, 2 का 1 बनाना, यही आपने सारी सिलाई में करना है। धागा आगे करना, 2 का 1 बनाना है। ये मैं बुनते बुनते लास्ट में आ गई, धागा आगे करेंगे, लास्ट के 2 का 1 बनाएंगे। लास्ट के जो 2 का, लास्ट में आपके 2 फंदे बचेंगे, धागा आगे करके अपनी 2 का 1 बना लेना। अब फ्रेंड्स उल्टी साइड आ गए, उल्टी साइड फ्रेंड्स आपने सारी सिलाई उल्टी बनानी है।
ये जाली वाले फंदे भी आपने उल्टे ही बनाने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मैं जी उल्टी सिलाई बनाने के बाद चार सिलाई और बनाऊंगी। सीधी साइड सीधा बुनूंगी और उल्टी साइड उल्टा बुनूंगी। टोटल हमारी पांच सिलाई हो जाएगी। इस जी मैंने चार सिलाई ऊपर बना ली, जी ऐसे ही हमारे जी बन गए हैं। तो जब सॉक्स कंप्लीट हो जाएगी फिर आपको सिलाई करना ऐसे बताऊंगी। जब इसको फोल्ड करेंगे, जहाँ से ये सिलाई कर देंगे तो ऐसे ये कटा वाला ऊपर सॉक्स के जो border मैंने बनाया है, ये ऐसे कटा वाला border फिर बन जाएगा। तो अभी अभी मैंने जहाँ इसके बाद दूसरा कलर लगा लिया, ये वाला नेवी ब्लू अटैच कर दिया। अभी जहाँ मैं एक सिलाई इस कलर से सीधी बनाऊंगी और एक उल्टी बनाऊंगी। ये फ्रेंड्स मैंने दो सिलाई निकाल ली, एक सीधी एक उल्टी। अब जहां हम डोरी डालने के लिए होल्स बनाएंगे, पहला फंदा निकालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो का एक बनाएंगे। इसी को हमने रिपीट करते जाना है। दो फंदे सीधे, धागा आगे करना है, दो का एक बनाना है, दो का एक बना लिया, फिर दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, धागा आगे, दो का एक बनाएंगे, दो फंदे सीधे, धागा आगे। इसी को सारी सिलाई में लास्ट तक हमने रिपीट करना है। अगर आप फ्रेंड्स डोरी नहीं जहां बनाना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, जहां आप दो सिलाई सीधी उल्टी बना सकते हो। ये बुनते बुनते मैं लास्ट में आ गई, धागा आगे करेंगे, दो का एक, लास्ट में जो भी आपका फंदा बचता है जी सीधा फंदा बुन लेंगे। ये हमारी डोरी डालने के लिए होल्स बन गए। अब उल्टी साइड से ये मैं उल्टी सिलाई कंप्लीट करूंगी। ये फ्रेंड्स डोरी डालने के लिए ये होल्स बन गए। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने एक सिलाई सीधी, एक सिलाई उल्टी, दो सिलाई ऊपर बना ली। तो अब फ्रेंड्स जहां अब हम एड़ी बनाएंगे, तो जहां मैं एड़ी निकालूंगी राइट पैर की और लेफ्ट की जहां आपने निकालनी है तो वो मैंने बना ली है। जितने आपके पास फंदे हैं उसका आपने हाफ कर लेना। जी मेरे पास पचास फंदे हैं, अगर आप पचास से कम की बनाना बना रही हो या पचास से ज़्यादा फंदे आपके, तो आपने हाफ कर लेना है। तो मैंने हाफ में मार्कर लगा दिया। तो जो शुरू में हमने राइट पैर की निकालनी है हाफ फंदों में, और जो बैक वाले फंदे इसमें लेफ्ट की, ये मैंने जो लेफ्ट की जहाँ बना ली है, ये लेफ्ट की तैयार कर ली है। तो यही जो मैं अभी आपको ये राइट की जहाँ बताऊंगी वही आपने ये वाला प्रोसीजर जहाँ आपने बनाना है। तो ये वाला अभी जहाँ से स्टार्ट करते हैं, हाफ फंदे मैंने निकाल लिए, मार्कर लगा, पच्चीस फंदे इधर पच्चीस इधर है।
तो जहाँ से शुरू के दो फंदे सीधे कर लेने, सिलाई में ऐसे इसको सीधा डाल लेना, जहाँ शुरू में हमने दो का एक बनाना है ऐसे। ध्यान से देखिए, जे आपने जे ही आगे आपने रिपीट करना है। दो का एक बना लिया, आगे मार्कर तक हम सारी सिलाई बनाते जाएंगे। ये मैंने मार्कर तक आ गई, ये मार्कर लास्ट फंदा। अभी मार्कर को ऐसे ही रहने देते हैं। अभी जहां से सिलाई को पलट लेंगे, उल्टी साइड आ जाएंगे, तो उल्टी साइड शुरू के दो फंदे आपने कम करने हैं। यही आपने दो सिलाइयां ऊपर रिपीट करते जाना। उल्टी साइड के शुरू में दो कम करने हैं, ऐसे दो का एक बनाएंगे और सीधी साइड से शुरू के दो फंदे सिलाई में सीधे करके दो का एक बनाएंगे ऐसे। ये सारी सिलाई लास्ट तक उल्टी बनाएंगे। ये मैं उल्टा बुनते हुए लास्ट में आ गई। अब आ गई सीधी साइड। एक बार फिर आप देख लीजिए, ऐसे ही आपने करना है। सीधी साइड आ गई, सीधी साइड शुरू के दो फंदे सिलाई में सीधे करेंगे, उसके वापस इसको दो फंदों को एक कर देंगे, दो का एक बना देंगे और सारे फंदे सीधे बुनेंगे। ये मैं बुनते हुए मार्कर तक आ गई, ये मैंने सीधे बुन ले सारे फंदे। अब मार्कर को उतार देंगे क्योंकि हमारा अब जहां से एडी बनना स्टार्ट हो गया तो हमें पता चल जाएगा। उल्टी साइड शुरू के दो फंदे ऐसे दो का एक बनाएंगे। यही फ्रेंड्स आपने दो सिलाई ऊपर ऐसे ही बनाती है ना, उल्टी साइड दो का एक करने, सीधी साइड शुरू के दो का एक करना। तो जब मेरे नौ फंदे सिलाई में रह जाएंगे तब मैं इसको स्टॉप कर दूंगी। तो जहां तक मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। जी फ्रेंड्स मेरे सिलाई में अब नौ फंदे रह गए, तो ऐसी इसकी शेप आई है। ऐसे जहां से हमने आठ फंदे हमारे इधर से कम हुए हैं, आठ फंदे इधर से कम हुए। तो अभी आठ फंदे हमने इधर से एक एक फंदा उठाते जाना, तो एक एक फंदा इधर से आठ फंदे उठाते जाना। तो हमने ट्वेंटी फाइव फंदे टोटल फिर दोबारा करने हैं। तो कैसे देख लीजिए, अभी आपको दो सिलाई बताऊंगी, दो सिलाई जो अभी बताऊंगी वही आगे आपने रिपीट करते जाना है। ये हम पहले सारे नौ फंदे सीधे बुन लेते। सीधी साइड का बता रही हूँ, ध्यान से आप देख लीजिए कैसे करना है। नौ फंदे जब बुन ले, जो भी आपकी सिलाई में है, ये अभी नौ है, फिर दस हो जाएंगे, ऐसे बढ़ते जाएंगे। अब इधर से आपने एक फंदा उठाना है। ये थोड़ा डार्क कलर आपको पास में दिखा रही हूँ, ये वाली जो ये आपको पता चल जाएगा जो गांठ गांठ सी बनी है, जहां जहां से आपने एक एक फंदा लेते जाना है। एक फंदा जहां ये जो चेन बनी जहां से नहीं लेना आपने, ये तो अभी हमने बुना जो ये ये गांठ वाला जो है जहां से आपने ले लेना है, जहां से।
सीधा बुन लेंगे। इसको ऐसे सीधा बुन लिया, अब जहाँ से टर्न कर लेंगे। अब हमारी सिलाई में दस फंदे हो गए। अब इन दस फंदों को उल्टा बुन लेना है। ये उल्टी तरफ का बता रही हूँ, यही आपने दो सिलाई बनाते जाना है। ध्यान से आप देख लीजिए। ये मैंने दस फंदे बना ले उल्टी साइड से, ये उल्टी साइड का बता रही हूँ। अब उल्टी साइड से भी लास्ट में जब ये फंदे आपने बना लिए, सिलाई में जो फंदे थे, ये गांठ वाला फंदा हमने ऐसे बुनना है, उल्टी तरफ अंदर को बुनना है, ऐसे एक फंदा ऐसे हमने उठा लेना है ऐसे। अभी हमारे ग्यारह हो गए, जहां से सिलाई को टर्न कर लेना है। उसके बाद पहला फंदा उतारना है, सारे फंदे सिलाई के सीधे बुनने हैं। उसके बाद फिर जो आपको बताया जहां से उठा के बुनना, फिर उल्टी साइड, उल्टी साइड से। तो ऐसे ही मैं फिर आठ फंदे इधर, आठ, एक एक उठा लिया, सात सात रह गए, ट्वेंटी फाइव फंदे कंप्लीट करूंगी। ये फ्रेंड्स हमारी एडी कंप्लीट हो गई। जहां से मैंने ये फंदे उठाती गई, आठ फंदे इधर से, आठ फंदे इधर से, फिर से हमारे पास ट्वेंटी फाइव फंदे हो गए। तो अभी ये मैं सिलाई पूरी ये सीधी निकालूंगी, ये भी ट्वेंटी फाइव फंदे बुन लूंगी। उसके बाद एक उल्टी सिलाई बनाऊंगी। उसके बाद फिर आप अपने पैर के अकॉर्डिंग इसकी लेंथ आगे बनाएंगे एडी के बाद। तो आपको बता देती हूँ जहां मैंने कैसे आगे लेंथ बनाई है। इसके बाद मैंने जहां आठ सिलाई नेवी ब्लू की बनाई, उसके बाद दो सिलाई पिंक की, फिर जहां बारह सिलाई नेवी ब्लू की, फिर दो पिंक की, बारह सिलाई नेवी ब्लू की, फिर दो पिंक की, यानी कि आपने टोटल जहां थर्टी एट सिलाइयां बना लेनी है। ये आप अपने अकॉर्डिंग इसको प्लेन रखना चाहते हो या सेम ऐसे भी जो मैंने बताया ऐसे भी बना सकते हो। अगर आप दस नंबर की सिलाई में बना रहे हो तब आपने चालीस सिलाई बनानी, फोर्टी सिलाइयां बनानी है। ये मैं नौ नंबर पर बना रही इसलिए मैंने थर्टी एट सिलाई ही बनानी है। अगर इससे बड़ी बनाना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो कितने फंदे लेने हैं और कैसे बनानी है। तो मैं इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स सॉक्स की लेंथ तैयार हो गई है। आप ऐसे अपने पैर में डाल के भी देख सकते हो कितनी आपने ये लेंथ रखनी है। ऐसे एड़ी पहले आपने पैर में डाल लेनी है, पीछे ऐसे एड़ी, उसके बाद आगे ये ऐसे आप नाप सकते हो। ये जहाँ तक हो गया है ऐसे बैक में आप ये एड़ी है ऐसे, तो आपने पूरा जहाँ तक बना लेना, जहाँ से हमारा ये अंगूठा स्टार्ट होता जहाँ तक। थर्टी एट सिलाइयाँ मैंने बनाई है। तो अभी ऊपर हम इसका थंब और फिंगर्स वाला पार्ट बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जहाँ से अब मैंने पिंक कलर काट दिया, अभी पिंक नहीं, अभी ऊपर मैं नेवी ब्लू से ही बनाऊंगी। अभी जहाँ मैं नेवी ब्लू से दस फंदे बनाऊंगी।
तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे बनाए और जहाँ मार्कर लगा दूंगी। अब लास्ट के नौ फंदे रहने तक मैं ये बुनूंगी। ये फ्रेंड्स मैंने दो सिलाई बना ली। अब मेरे पास बीच में जो फिंगर्स वाला पार्ट बनाना थर्टी वन फंदे हैं, चौदह फंदे मैं बुनूंगी इधर, चौदह इधर रखूंगी, चौदह के बीच में तीन का एक करूंगी। तो चौदह मैंने बुन ले हैं। अब बीच में तीन का एक बनाना है। पहले दो फंदे ऐसे सिलाई में सीधे कर लेंगे, ये वाला फंदा भी सीधा कर लेंगे, ये तीनों फंदे सिलाई में सीधे करके दो का एक बना देंगे। आगे जितने सिलाई में आपके चौदह फंदे हैं वो अपने सीधे बुन लेने। उल्टी साइड की सिलाइयाँ सारी उल्टी ही बनानी है ऐसे। जब भी आपने सीधी साइड आना बीच में तीन का एक बनाना है, इसी के ऊपर आपने तीन का एक बनाते जाना है। उल्टी सिलाई उल्टी ही बनेगी। ये बीच में मैंने तीन का एक बनाया, इसी के ऊपर आपने पहले चौदह बुने थे, फिर तेरह बुन के फिर तीन का एक बुना। ऐसे ही मैं टोटल जहाँ सोलह सिलाई बनाऊंगी। ये मैंने सोलह सिलाई बना ली। अब ये आधे आधे फंदे कर ले, तो मैं इतनी ही बनाऊंगी सोलह सिलाई। अब इनको वाइंड ऑफ कर देना, सीधी साइड अंदर की और उल्टी साइड बाहर। एक फंदा पीछे वाली सिलाई का, एक फंदा आगे वाली सिलाई का, दो का एक बनाना ऐसे, और ये वाला फंदा ऊपर से निकाल देना। ऐसे ही सारे फंदों को मैं वाइंड ऑफ करूंगी। ये मैंने सारे फंदों को वाइंड ऑफ कर दिया, तो हमारा ये फिंगर्स वाला पार्ट बन गया। अब हमारा ये थंब रह गया, अंगूठा कैसे बनाएंगे। इधर हमने छोड़ा था जहां मैंने थ्रेड लगा दिया है। तो फ्रेंड्स सेम ही आपने दूसरी सॉक्स का फिंगर्स वाला पार्ट और अंगूठा सेम ही बनाना है। तो ये नौ फंदे मैं पहले सीधे बुनूंगी। ये मैंने नौ फंदे सीधे बुन ले। अब उल्टी साइड नौ फंदे उल्टे बुनूंगी। पहले आठ फंदे उल्टे बुनूंगी। ये मैंने आठ फंदे उल्टे बुन ले। अब एक फंदा इस सिलाई में डाल देंगे और इधर के जो नौ फंदे अब एक साथ ऐसे इसको जोड़ के, ये दस दस फंदे इसलिए रखे थे, एक फंदा इधर का और ये नौवां फंदा मिला के दो का एक बनाएंगे, जहां बीच में दो का एक बना देंगे, जहां दो का एक बना दिया। अब हमारे पास नौ नौ फंदे हैं, तो नौ फंदे इधर के भी लेके टोटल अंगूठे के लिए हमारे पास अठारह फंदे हैं, एटीन। इन्हीं फंदों को हम मैं सीधा उल्टा अब बनाती जाऊंगी। तो ऐसे मैं इसकी ऊपर सोलह सिलाई बनाऊंगी। जैसे मैंने फिंगर्स की फिंगर्स वाले पार्ट की सोलह सिलाई बनाई, ऐसे ही मैं सीधा उल्टा बुन के इसकी सोलह सिलाइयाँ कंप्लीट करूंगी। ये मैंने थंब की सोलह सिलाई बना ली। तो अब इनको मैंने ये सुई में डाल दिया सारे फंदों को।
तो अब इसको ऐसे खींच देना है, ऐसे खींच के ऐसे इधर से राउंड सा ये ऐसे थंब बन जाएगा, ऊपर से राउंड सा हो जाएगा। तो सिलाई अब रहेगी इसकी सिलाई करनी, तो इसको मैं यहीं छोड़ देती हूँ। पहले ऊपर की आपको सबसे पहले ये सिलाई करनी है, जहाँ की बताती हूँ कैसे करनी है। ये हमने जो बनाया है ये ऊपर border, ये इसकी सिलाई कैसे करनी है। तो इन मैंने इतनी सी की है, जहाँ आपको बताती हूँ कैसे करनी है। आप ऐसे ऐसे आपने फोल्ड करना है, ऐसे ये ऊपर के जो हमने ये किंगरे किंगरे से बनाई है इसको ऊपर ऐसे, तो जहाँ से सिलाई करनी है। नीचे वाली जो पिंक वाली लास्ट वाली आपकी जो लाइन है, इससे एक लूप लेनी है, एक लूप ऊपर की लेके ऐसे आपने सिलाई करते जाना है ऐसे। तो ऐसे पूरा मैं सिलाई ऐसे करूंगी, तो ऐसे ही हमारी ये बन जाएगी। तो उसके बाद इसकी सिलाई के बाद अगली सिलाई आपने करनी है, जहाँ की करेंगे उसके बाद ये फिंगर्स वाला पार्ट जो है जहाँ की करेंगे। फिर सिलाई इसको सॉक्स को उल्टी करके लास्ट में फिर एक सीधी हमारी सिलाई होगी। सॉक्स को सबको उल्टी कर देना है, लास्ट में एक सिलाई आएगी ये वाली, लास्ट में आपने कर दिया। आपको सॉक्स में समझाती हूँ, ये सिलाई अंगूठे से लेके आपने ये जहाँ ऊपर तक करनी है।
ये फ्रेंड्स मैंने सिलाई कंप्लीट कर ली, तो हमारी सॉक्स ये दूसरी भी बन के तैयार हो गई है। देख लीजिए बहुत ही ये ब्यूटीफुल सॉक्स बनी है। तो फ्रेंड्स ये आपको सॉक्स कैसे लगी कमेंट सेक्शन में बताइए, और आप भी फिर बनाइए और दूसरों के साथ video को ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ शेयर कीजिए। तो बनाकर आप फिर बताइए। फिर ऐसे ही नई video मिलेंगे। Thank you.